नमस्कार दोस्तों सोगात आपका नेटिंग एंड क्रियेशन चैनल पर आज मैं आपको यह डोर में डिजाइन होता हूंगी यह देखिए मैं चूटा बना रहे हूं इसलिए मैंने कम फंदे डाले हैं मैं 18 फंदों में बता रहे हूं आप बड़ा बनाएं तो आप 45 फंदे ड बनाऊंगे और कलर चेंज करूंगी कि गणा तीन फंदे में इस कलर से बनाने के बाद कलर चैंज कर दूंगी फिरसे में वही ले लूँखे वापस से फिर से जोड़ना है और यह ले ले लीःएं तीन-तीन फंदे कर के मैं ले रही हूं अब बापस से यही मैं सारी फंदे बना लूँ जो जिस कलर से उसी से बनाऊंगी और जो नीचे तीन फंदे मैं सोड़े ते उनको छोड़ कर बनाऊंगी उनको नी बनाऊंगी यह मैंने नहीं बनाया मैं यहीं से बापस ले रहे हूं और मैं यह तीन फंदे और उतारूंगी और अगले सलाई अगले फंदे से बनाऊंगी यानि कि मेरे अब 6 फंदे चूट गया है मैं तीन तीन करके छोड़ रहे हूं अब इन फंदों को भी जो जिस कलर से उसी कलर से बना लूँए यह देखिए इनको छोड़ दिया ने इसे ही मैं तीन तीन करके सारे फंदे छोड़ दूँगी आगे से बनाऊंगी तो मेरे तीन फंदे रह जाएंगे तब मैं बताऊंगी यह देखिए मेरे सारे फंदे छूट चुके हैं अब मैं यहां से जो फंदा जिस कलर से उसी कलर से नीचे तक बना दूँगी सारे फंदों को जब आपका यह उपर तक बन जाए अब आपका यह उब आपका यह उब आपका अदों को उब आपका यह उब आपका लगए अब मैं पीछे से में एक कली अप्रीट हो गई है अब जैसे हमने इस एक लाइन निकाली थी साधा ऐसे निकालेंगे सारे फंदों को हम एक ही कलर से बना लेंगे कि यह देखिए एक सलाई मैंने दोनों तरफ से साधा निकाल दिये अब फिर से यह तीन फंदे चोड़ेंगे चोड़ दिये तीन फंदे अगली फंदे से इसे ही करेंगे जैसे हमने स्टार्टिं में किया था तीन कलर तीन फंदे एक कलर के दूरी फंदे एक कलर के आज चाहे तो इसमें और कलर्स भी यूज़ कर सकते हैं मैंने दोई कलर का बनाया है कि यह देखिए इस तरह से बन जाएगा बहुत ही सिंपल है और बहुत सुन्दा लगेगा अगर आप अच्छे कला यूज़ करें तो ऐसे एक सला ही निकलेगी और पीच में यह तीन तीन करके इस तरह छोट से ले आएंगे यह देखिए अधर आपको मेरी यह वीडियो पसंदा यह तो मेरी चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार